नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है competition community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस वीडियो में हम पिछले कुछ दिनों का छत्तीसगढ़ करंट अफेयर एनालिसिस करेंगे। लास्ट टाइम हमने ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर तक के छत्तीसगढ़ के जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे उन सब का हमने एनालिसिस कर लिया था। आज के इस वीडियो में हम ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर से लेकर सेकेंड ऑफ नवंबर तक के छत्तीसगढ़ के जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक्स होंगे उन सब का यहाँ एनालिसिस करेंगे। इसके अलावा हर वीडियो में मैं पिछले लेक्चर का आपको कुछ क्वेश्चन प्रोवाइड करवाता हूँ, उस क्वेश्चन का जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा। देखिए, रिवीजन बहुत मस्ट होता है और इसी के उद्देश्य से मैं क्वेश्चन यहाँ पर प्रोवाइड करवाता हूँ ताकि आप उसका आंसर दें। बेहतर रिवीजन से ही आप बेहतर स्कोर कर सकते हो, इसलिए साथ में रिवीजन करते चलिएगा। अभी तक अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करें, पिछला वीडियो देखें, उसके बाद इन क्वेश्चंस का जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, लेकिन आंसर जरूर कीजिएगा, साथ में रिवीजन जरूर कीजिएगा। रिवीजन करने से आप बेहतर स्कोर कर पाओगे और अच्छे तरीके से चीज़ों को जो है वो रिकॉल कर पाओगे। क्लियर है? चलिए, इस लेक्चर का अगर आपको पी डी एफ चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल पे इसका पी डी एफ अवेलेबल करवा देता हूं मैं। तो टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या आप डायरेक्ट टेलीग्राम पे competition community सर्च करके वहां से भी जुड़ सकते हो। फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी लाइक कर लीजिएगा, फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर भी हम कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अवेलेबल करवाते रहते हैं। इसके अलावा आप लोग लाइक शेयर तो करते ही हो और कुछ अच्छा लगने पे नीचे कमेंट भी कर सकते हो। ठीक, चलिए पहला क्वेश्चन है, प्रदेश में उत्पादित एथेनॉल की दर कितने रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है? ये रहा आपके सामने ऑप्शन, आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में करना है। इसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में प्रदेश के किस पर्यटन स्थल का नाम देश के पर्यटन नक्शे में शामिल किया गया है? सिरपुर, डोंगरगढ़, जगदलपुर या फिर भोरमदेव। ये रहा आपके सामने ऑप्शन, इसका जवाब भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, राज्य में असाक्षरों को साक्षर बनाने हेतु किस अभियान की शुरुआत होने जा रही है? पढ़ना लिखना अभियान, सीखना पढ़ना अभियान, पढ़ेगा छत्तीसगढ़ या फिर नन ऑफ the above, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तीन प्रश्न है, तीनों का जवाब आपके आपको नीचे कमेंट सेक्शन में करना है। चलिए इसके बाद आज का हम अपना एनालिसिस शुरू करते हैं, जिसमें हमारा जो आज का पहला टॉपिक है छत्तीसगढ़ कृषि उपज मंडी संशोधन विधेयक दो हज़ार बीस, यानी कि Chhattisgarh agriculture produce market amendment bill twenty twenty. आप लोगों को याद है पिछले कुछ दिन पहले सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से तीन फार्म बिल लेकर आया गया था, जिसका विरोध कुछ राज्यों द्वारा किया गया था। कुछ राज्य सरकारों का कहना था कि इस बिल से किसानों पे खासा असर पड़ेगा, उनकी आमदनी पे असर पड़ेगा और सिर्फ व्यापारियों को यह बिल फायदा पहुंचाएगा और धीरे धीरे एम एस पी भी यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी यह बिल खत्म कर देगा।
इसके विरोध में कुछ राज्य सामने आए थे और चूंकि कृषि जो है राज्य सूची का विषय है, तो जो हमारा संविधान है वो राज्य सरकारों को अधिकार देती है कि आप कृषि से संबंधित कानून बनाएं। और इसी के संदर्भ में छत्तीसगढ़ विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया गया और इस विशेष सत्र में एक बिल प्रस्तुत किया गया, जिस बिल का नाम है Chhattisgarh agriculture produce market amendment bill twenty twenty. और यह बिल जो है वो Chhattisgarh agriculture market act nineteen seventy two को अमेंड करता है। और इस अमेंडमेंट के तहत यहाँ पर कृषि उपज को परिभाषित किया गया है और इस परिभाषा में मत्स्य पालन हो गया, पशुपालन हो गया, उद्यानिकी कृषि हो गया, कृषि हो गया, मधुमक्खी पालन हो गया, इन सारी चीज़ों को यानी कि सभी उत्पाद को, चाहे वो प्रोसीड के फॉर्म में हो या फिर मैन्युफैक्चर्ड के फॉर्म में हो, ये सब के सब जो हैं कृषि उपज कहलाएंगे। तो ये टॉपिक खासकर आपका मुख्य परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस बिल के बारे में आप ध्यान रखिएगा। इस बिल के बारे में अगर थोड़ी सी बातें और मैं आपको यहाँ पर बताऊं तो इस विधेयक के अनुसार राज्य में कृषि उपज के संबंध में जरूरत पड़ने पर मंडी स्थापित कर सकेगी, यानी कि राज्य सरकार जब चाहे कृषि के उपज से संबंधित किसी भी क्षेत्र में मंडी स्थापित कर सकती है। इसके अलावा इस विधेयक के अनुसार राज्य सरकार किसानों की फसल या उत्पाद को स्थानीय मंडी में तो बेच ही सकती है, इसके अलावा विभिन्न राज्यों की मंडियों में भी बेच सकती है। इसके अलावा अन्य राज्यों के व्यापारियों को बेचकर बेहतर कीमत प्राप्त करने के लिए ऑनलाइन भुगतान के लिए इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म की भी स्थापना कर सकती है। यानी कि अगर राज्य सरकार चाहे तो उसको स्थानीय मंडी में भी बेच सकती है, विभिन्न राज्यों के मंडियों तक भी जा सकती है। इसके अलावा विभिन्न राज्य के जो व्यापारी हैं उस तक भी अपनी उपज को राज्य सरकार पहुंचा सकती है और ऑनलाइन इसको स्थापित करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म की भी स्थापना कर सकती है। इसका उद्देश्य ये हुआ, अगर सरल शब्दों में समझें, कि राज्य सरकार चाहती है कि केंद्र पर कम निर्भर हो कृषि उत्पाद के मामले में, इसीलिए चाहे वो दूसरे राज्यों के व्यापारी हो या फिर स्थानीय मंडी हो, उनके माध्यम से किसानों के फसलों को जो है सही कीमत पर बेचने के लिए इस बिल को लाया गया है। ठीक है, तो इन बातों को आप ध्यान रखिएगा। चलिए इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। पिछले वीडियो में मैंने एक टॉपिक पढ़ाया था अर्बन डेवलपमेंट से संबंधित, उसमें मैंने कुछ पॉइंट्स आपको बताए थे जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण थे। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताऊंगा जिसका परीक्षा में पूछे जाने की संभावना अधिक है। पिछले एक से दो सालों में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट को लेकर छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा किस प्रकार से कार्य किए गए हैं और कौन कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट जो कार्य हैं जो परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, उसका हम यहाँ एनालिसिस करेंगे। तो सबसे पहले पॉइंट पे आप ये ध्यान रखिएगा कि वर्ष दो हज़ार उन्नीस में छत्तीसगढ़ का न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी लाया गया और यह इंडस्ट्रियल पॉलिसी जैसा कि आपको पता है कि पाँच वर्षों का होगा, जो कि एक नवंबर दो हज़ार उन्नीस से शुरू हुआ और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक चलेगा। और ये छत्तीसगढ़ प्रदेश का यानी कि गठन से बाद का जो है चौथा इंडस्ट्रियल पॉलिसी है। तो पहला पॉइंट आप याद रखिएगा, प्रीलिम्स में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि चौथी औद्योगिक नीति कब से कब तक चलेगी, या फिर छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जो वर्तमान में औद्योगिक नीति चलाई जा रही है वो कौन सी है। तो इस तरह से आपसे प्रश्न पूछा जाता है और इंडस्ट्रियल पॉलिसी से रिलेटेड जो है पहले भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो याद रखिएगा। इसके अलावा सेकंड पॉइंट आप यहाँ पर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट से रिलेटेड क्या याद रखेंगे कि Ministry of Micro Small and Medium Enterprises Government of India द्वारा राज्य में सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम के विकास एवं प्रोत्साहन के लिए विशेष प्रयासों हेतु राज्य सरकार को द्वितीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये भी याद रखिएगा कि एम एस एम ई सेक्टर में बेहतर कार्य करने के लिए भारत सरकार द्वारा प्रोत्साहन हेतु सेकंड प्राइज से भी सम्मानित किया गया है। तो सेकंड पॉइंट पे आप इसे ध्यान रखेंगे, प्रीलिम्स के लिए मस्ट इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके अलावा आप ध्यान रखेंगे कि राज्य में स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए जिस प्रकार से कार्य किए गए हैं, जिस प्रकार से प्रोत्साहित किया गया है स्टार्टअप को, उसके लिए राज्य को सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से best emerging startup ecosystem state के रूप में घोषित किया गया है। क्लियर है? तीसरा पॉइंट भी आप लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट से रिलेटेड ये तीन पॉइंट क्लियर है। चलिए बढ़ते हैं आगे। इसके बाद आपको याद रखना है कि छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कृषि आधारित ग्रामीण क्षेत्रों में उनके उत्पाद जो हैं, उनके उत्पाद बेहतर तरीके से रखे जा सके, उन्हें संरक्षित किया जा सके, इसलिए राज्य में दो सौ फूड पार्क की स्थापना किए जाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इसके साथ आप ये भी याद रखिएगा कि देश का दूसरा और प्रदेश का पहला मेगा फूड पार्क कौन से जिले में स्थापित किया गया है, तो धमतरी में स्थापित किया गया है। और धमतरी के कौन से जगह पे, तो बागोद में उसका स्थापित किया गया है, जिसका शुभारंभ जो है हाल ही में किया गया है। तो इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। और राज्य में दो सौ फूड पार्क स्थापित किए जाने का लक्ष्य भी जो है वर्तमान सरकार द्वारा निर्धारित किया गया है। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा ये जो फूड पार्क स्थापित किए जाएंगे एक सौ छियालीस विकास खंडों में से एक सौ एक विकास खंड में जो है भूमि का चयन कर लिया गया है। इसके अलावा आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, प्रदेश के इंडस्ट्री में जो भी निर्मित होते हैं उत्पाद, उसको शासकीय खरीदी को बढ़ावा देने के उद्देश्य से प्रदेश में जेम है, यानी कि गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस है। और इसके जगह पे अब राज्य सरकार स्वयं के विपणन पोर्टल, जिसे कि छत्तीसगढ़ ई मानक के रूप में भी जाना जाता है, एक अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से शुरू किया गया है। तो ये छत्तीसगढ़ के इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स थे। पाँच से छः मैंने पॉइंट्स बताए, ये पाँच से छः पॉइंट्स को आप अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से एक न एक प्रश्न हो सकता है आपसे बन जाए। इसके अलावा एथेनॉल से रिलेटेड भी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में बहुत सारे प्रोजेक्ट लाए गए हैं। आपका भोरमदेव सहकारी शक्कर कारखाना में एथेनॉल प्लांट खोला जा रहा है, इसके अलावा मुंगेली में प्रस्तावित है, इसके अलावा आपका जांजगीर चांपा में प्रस्तावित है। तो इस तरह से भी आपको याद रखना है। एथेनॉल से रिलेटेड मैंने प्रीवियस वीडियोस में बहुत सारे जो हैं पॉइंट्स आपको बता चुका हूं, तो इसीलिए यहाँ पर नहीं बता रहा हूं। तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको यहाँ पर बताए उन सबको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए इसके अलावा कुछ पॉइंट्स और यहाँ पर ध्यान रखिएगा। रायपुर में दस एकड़ भूमि पर जेम्स एंड ज्वेलरी पार्क की स्थापना प्रस्तावित है, ये मैं पहले ही पढ़ा चुका हूँ। इसके अलावा कोरोना के दौरान स्टील उत्पादन में छत्तीसगढ़ पूरे देश भर में प्रथम स्थान पर है। कोरोना के दौरान सत्ताईस लाख टन जो है स्टील का उत्पादन किया गया है। तो ये भी कुछ पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना है, ठीक। चलिए इसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। हाइड्रो प्रोजेक्ट से रिलेटेड है, यानी कि जल विद्युत गृह से संबंधित यह टॉपिक है। तो छत्तीसगढ़ में जो है वर्तमान समय में चार जल विद्युत गृह हैं, ये आपको ध्यान रखना है। कौन कौन सा वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर हम इसलिए ये टॉपिक को पढ़ रहे हैं कि इन चार जल विद्युत गृह के द्वारा रिकॉर्ड विद्युत उत्पादन किया गया है। कैसे? तो इस अक्टूबर के प्रथम पखवाड़े में अब तक तीन सौ पैंतालीस दशमलव चार मिलियन यूनिट का उत्पादन किया गया है। अगर हम इसका पिछले वर्ष से कंपैरिजन करें तो पिछले वर्ष एक सौ अस्सी दशमलव जीरो चार मिलियन यूनिट का उत्पादन किया गया था, जिसमें से सबसे ज़्यादा जो उत्पादन किया गया है वो हसदेव बांगो जल विद्युत गृह से किया गया है, जो कि प्रदेश का सबसे बड़ा जल विद्युत गृह है। यहाँ पर तीन यूनिट है, चालीस चालीस मेगावाट का तीन यूनिट है, यानी कि यहाँ से यहाँ की जो क्षमता है वो एक सौ बीस मेगावाट विद्युत उत्पादन का है। तो जो हसदेव बांगो विद्युत गृह से जो विद्युत का उत्पादन किया गया इस पखवाड़े में वो तीन सौ अट्ठारह दशमलव दो मिलियन यूनिट का उत्पादन किया गया। तो सबसे पहले तो आप ये याद रखिएगा कि कितना मिलियन यूनिट का उत्पादन किया गया, यह एक रिकॉर्ड है। अब तक सबसे ज़्यादा जल विद्युत गृह से विद्युत का उत्पादन किया गया है। इसके अलावा आपको ये याद रखना है कि छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा जो विद्युत गृह है वो है आपका हसदेव बांगो जल विद्युत गृह, जो कि कोरबा जिले में स्थित है। इसके अलावा आपका जल विद्युत गृह गंगरेल, जो कि धमतरी जिले में स्थित है, यहाँ से सोलह यूनिट बिजली का उत्पादन किया गया। इसके अलावा जल विद्युत गृह सीकासार, जो कि गरियाबंद में स्थित है, यहाँ से आठ मिलियन यूनिट का विद्युत का उत्पादन किया गया। इसके अलावा हसदेव का एक और जल विद्युत गृह है जो कि कोरबा पश्चिम में स्थित है, यहाँ से तीन दशमलव एक मिलियन यूनिट बिजली का उत्पादन किया गया। तो चारों जो प्रदेश के चार जल विद्युत गृह हैं, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा एक और बहुत बड़ा प्रोजेक्ट प्रस्तावित है जल विद्युत गृह का, वो है बोधघाट परियोजना, जहां से लगभग, मैंने आपको किसी वीडियो में पाँच सौ मेगावाट बताया था, लेकिन ये डेटा जो है वो गलत है, आप इसे तीन सौ मेगावाट कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार जनसंपर्क विभाग के वेबसाइट पे भी पाँच सौ मेगावाट किया गया और कई बार तीन सौ किया गया। तो आखिरकार जो इसका सही जवाब होगा, बोधघाट जो परियोजना है वहां से जो विद्युत का उत्पादन किया जाएगा वो तीन सौ मेगावाट विद्युत का उत्पादन किया जाएगा, वो भी एक जल विद्युत गृह होगा। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अगला जो हमारा टॉपिक है स्वदेश दर्शन योजना से संबंधित है। सेंट्रल गवर्नमेंट का ये स्कीम है। यहाँ पर एक करेक्शन कर लीजिएगा, मुझे याद है कि एक वीडियो में मैंने बोल दिया था कि स्वदेश दर्शन स्कीम की जो शुरुआत है वो दो हज़ार पंद्रह सोलह के बजट भाषण में की गई थी, लेकिन स्वदेश दर्शन योजना की जो शुरुआत है वो दो हज़ार चौदह और पंद्रह के बजट भाषण में किया गया था। सेंट्रल गवर्नमेंट का ये स्कीम है। अब स्वदेश दर्शन स्कीम के तहत आपको पता है कि सर्किट बेस पे आधारित टूरिज्म प्लेसेस को डेवलप किया जा रहा है, जिसमें से आदिवासी सर्किट की जो शुरुआत है वो छत्तीसगढ़ से की गई। अब आदिवासी सर्किट के तहत एक लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था कि तीन इको टूरिस्ट रिसोर्ट का लोकार्पण किया गया था। वो तीन इको टूरिस्ट जो रिसोर्ट है वो कौन कौन से जिले में स्थित है? एक आपका कवर्धा, दूसरा आपका बिलासपुर और तीसरा आपका कोंडागांव। एक नवंबर दो हज़ार बीस यानी कि यानी कि छत्तीसगढ़ के स्थापना दिवस के अवसर पर इसी स्कीम के तहत यानी कि स्वदेश दर्शन के ट्राइबल सर्किट के तहत ही पांच रिसोर्ट का और लोकार्पण किया गया है। तो ये पांच रिसोर्ट कौन कौन से हैं? पहला जसपुर जिले के बालाछापर में स्थित है सरना एथनिक रिसोर्ट, और जसपुर जिले के ही कुनकुरी में कोइनार हाईवे ट्रीट, और इसके अलावा कांकेर जिले के नाथियानवा गांग में हिल मैना हाईवे ट्रीट, और कोरबा जिले के सतरेंगा में बोट क्लब एंड रिसोर्ट, और इसके अलावा सरगुजा जिले के महेशपुर में वे साइट अमेनिटी। ये पांच रिसोर्ट का और लोकार्पण किया गया है और इससे पहले तीन रिसोर्ट का लोकार्पण ऑलरेडी किया जा चुका है, जिसमें से सबसे पहला कोंडागांव, दूसरा बिलासपुर और तीसरा कवर्धा, और ये पांच। तो अब तक स्वदेश दर्शन स्कीम के आदिवासी परिपथ के तहत यानी कि ट्राइबल सर्किट के तहत में आठ जो है रिसोर्ट का लोकार्पण छत्तीसगढ़ में किया जा चुका है। तो स्वदेश दर्शन स्कीम के बारे में भी मैं आपको बहुत पहले बता चुका हूँ और बहुत डिटेल से बताया हूँ, तो ज़्यादा डिटेल इस पर नहीं जा रहा हूँ। बस ये रिसोर्ट के बारे में आप सब जो है अच्छे से याद रखिएगा, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक, चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट का टॉपिक है हमारा फोर्टिफाइड राइस वितरण योजना। हाल ही में एक नवंबर दो हज़ार बीस यानी कि स्थापना दिवस, छत्तीसगढ़ राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर एक स्कीम शुरू किया गया है, जिस स्कीम का नाम है फोर्टिफाइड राइस वितरण योजना। इस स्कीम के तहत कोंडागांव जिले को चुना गया है इस पायलट प्रोजेक्ट के लिए, और इस स्कीम का जो अनाउंसमेंट है वो इस साल के बजट भाषण में किया गया था, और इसके लिए जो बजट का प्रोविजन किया गया है वो पाँच करोड़ अस्सी लाख रुपए का किया गया है। तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है? सबसे पहले इस स्कीम का नाम आप ध्यान रखिएगा, शुरू कब किया गया? एक नवंबर दो हज़ार बीस को राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर, बीसवां स्थापना दिवस है इस वर्ष।
कौन से जिले से शुरू किया गया है? कोंडागांव जिले से। पायलट प्रोजेक्ट है। पायलट प्रोजेक्ट का मतलब क्या हुआ कि सरकार अगर कोई स्कीम लाना चाहती है और उससे पहले उसका परीक्षण करना चाहती है क्या सफल होगा या नहीं, तो शुरुआती चरण में कुछ जिलों में या कुछ क्षेत्र में शुरू करती है तो वो पायलट प्रोजेक्ट कहलाता है। ठीक है, बजट में अनाउंस किया गया था, कितने करोड़ का बजट है इस बात को ध्यान रखिएगा। अब इस योजना को शुरू करने के पीछे का उद्देश्य क्या है, तो देखिए ये जो फोर्टिफाइड राइस है एक राइस की किस्म है जिसमें लौह तत्व पाए जाते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है, इसके अलावा फॉलिक एसिड पाया जाता है, यानी कि पोषक तत्वों से भरपूर है जो कि कुपोषण और एनीमिया को दूर करने में काफ़ी मदद करता है। तो इसीलिए इस स्कीम को जो है बस्तर संभाग से शुरू किया गया है, क्योंकि बस्तर संभाग में जो आपका माल न्यूट्रिशन की समस्या है, एनीमिया की समस्या है ज़्यादा है, और अगर ये कोंडागांव में सफल होता है तो इसे आगे पूरे राज्य में इसे शुरू किया जाएगा। यहाँ पर अगर आप बोलोगे स्क्रीनशॉट के लिए जगह नहीं मिल रहा है तो इसका पी डी एफ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल करवा दूंगा, वहाँ से आप पी डी एफ डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर स्क्रीनशॉट के लिए आपको जगह नहीं मिल पा रहा होगा। ठीक, चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट का टॉपिक है, नगरीय स्लम एरिया में मोबाइल हॉस्पिटल सह लेबोरेटरी की स्थापना की जा रही है और ये प्रदेश के तीस नगरीय स्लम एरिया में मोबाइल हॉस्पिटल सह लेबोरेटरी का शुभारंभ जो है एक नवंबर दो हज़ार बीस को, यानी कि राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर ही किया गया है और ये किया गया है मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना के तहत। मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना क्या है, इसे शुरू किया गया था पिछले वर्ष यानी कि सेकेंड अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को, और सेकेंड अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को पांच योजनाओं की शुरुआत की गई थी, जिसमें से एक था मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना। ये प्रदेश के सभी नगरीय निकायों में इस योजना को शुरू किया गया था और उस क्षेत्र में बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं पहुंचाने के लिए इस योजना को शुरू किया गया था और इसी के मद्देनजर जो है तीस नगरीय स्लम एरिया में मोबाइल हॉस्पिटल सह लेबोरेटरी का शुभारंभ किया गया है। प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपको याद रखना है। ठीक, चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट का टॉपिक है नेशनल वाटर अवार्ड। छत्तीसगढ़ के दो जिलों को नेशनल वाटर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। पहला जिला है आपका बिलासपुर और दूसरा जिला है आपका सूरजपुर। किन किन कैटेगरी में यहाँ पर अवार्ड दिया गया है सबसे पहले वो देख लेते हैं। तो बिलासपुर जिला को जो है east under revival of river category में और सूरजपुर जिले को जो है वो east under water conservation category में राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब यहाँ पर समझिए, आपको याद है पिछले दो हज़ार उन्नीस में बजट भाषण में एक योजना शुरू किया गया प्रदेश सरकार द्वारा। उस योजना का क्या नाम था? सुराजी गांव योजना। उस योजना के तहत चार महत्वाकांक्षी कार्यक्रम प्रदेश सरकार द्वारा चलाए जा रहे हैं, नरवा, गरवा, घुरवा, बाड़ी।
और नरवा के तहत में जो भी नदी नाले हैं छोटे छोटे, उसका संरक्षण किया जा रहा है, उनको पुनर्विकसित करने का काम किया जा रहा है। और इसी के तहत नरवा कार्यक्रम के अंतर्गत पिछले दो सालों में नदी नालों का बेहतर काम किया गया, सूरजपुर में भी, बिलासपुर में भी। और इसी के तहत इन दो कैटेगरी में जल शक्ति मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जो है इन दो जिलों को सम्मानित किया गया है। प्रीलिम्स के लिए मस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से याद रखना है। क्लियर? चलिए इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है हमारा खेल इंफ्रास्ट्रक्चर को विकसित करने के लिए छत्तीसगढ़ को एक और बड़ी सफलता मिली है। जब पिछला लेक्चर हम लोग कर रहे थे तो वहां पर हमने पढ़ा था कि रायपुर में टेनिस एकेडमी खोला जाएगा, इसीलिए इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल मिल गया था। और इसके अलावा बिलासपुर में एक्सीलेंस सेंटर भी खोला जाएगा, इसके लिए भी सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल मिल गया था, ताकि छत्तीसगढ़ में स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर को जो है बूस्ट किया जा सके। अब स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करने के लिए छत्तीसगढ़ को एक और सफलता मिला है, जिसमें जो भारत सरकार की योजना है, कौन सी योजना? खेलो इंडिया योजना, जिसके बारे में मैंने पिछले लेक्चर में बताया भी था आपको। इसी के तहत अंबिकापुर में मल्टीपर्पज इंडोर हॉल जो है वो खोला जाएगा और महासमुंद में सिंथेटिक एथलेटिक ट्रैक जो है वो रनिंग के लिए आ, उसका निर्माण किया जाएगा। मल्टीपर्पज इंडोर हॉल का मतलब क्या हो गया? मल्टीपर्पज इंडोर हॉल का मतलब हो गया कि यहाँ पर आप जो है कुश्ती भी कर सकते हैं, यहाँ टेनिस भी खेल सकते हैं, यहाँ बैडमिंटन भी खेल सकते हैं, यहाँ पर आपको स्विमिंग की भी सुविधा दी जाएगी। तो सारे स्पोर्ट्स जो हैं, जो भी इंडोर स्पोर्ट्स होते हैं, यहाँ व्यवस्था होगी। तो प्रदेश में स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करने के लिए एक और बड़ा कदम जो है उठाया गया है और प्रदेश सरकार के प्रयासों पर जो है वो मुहर लग चुकी है। तो याद रखिएगा, अंबिकापुर में मल्टीपर्पज इंडोर हॉल खोला जाएगा और महासमुंद में जो है सिंथेटिक एथलेटिक ट्रैक खोला जाएगा। क्लियर है? चलिए इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है हमारा उत्कृष्ट पुलिस जवान शौर्य पदक। मस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। स्थापना दिवस के अवसर पर, राज्य स्थापना दिवस एक नवंबर दो हज़ार बीस को प्रदेश के सात पुलिस ऑफिसर्स और कर्मचारी को जो है शौर्य पदक से सम्मानित किया गया है। सबसे पहले इस पदक के बारे में समझ लीजिए। इस पदक को स्थापित किए जाने का प्रस्ताव जो है दो हज़ार सत्रह में रखा गया था। उसके बाद इस पदक की शुरुआत जो है वो पिछले वर्ष यानी कि दो हज़ार उन्नीस में किया गया। प्रदेश में जो भी पुलिसकर्मी जो है बेहतर कार्य करते हैं या साहसी कार्य करते हैं तो उन्हें जो है स्थापना दिवस के अवसर पर प्रदेश सरकार जो है शौर्य पदक से सम्मानित करती है। दो हज़ार उन्नीस में चार पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया गया था और दो हज़ार बीस में जो है सात पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया गया है। सातों का नाम यहाँ पर लिखा हुआ है, पी डी एफ मैं आपको दे दूंगा, यहाँ से आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा उत्कृष्ट पुलिस जवान शौर्य पदक, यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना बहुत अधिक है प्रीलिम्स में। ठीक, चलिए क्लियर है। इसके बाद देश का सत्रहवां कृषि लागत एवं मूल्य आयोग केंद्र खोलने की घोषणा हो चुकी है और इसे खोला जाएगा इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय यानी कि इंदिरा गांधी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी रायपुर में।
प्रदेश में किसानों को अब खरीफ और रबी फसलों के उत्पादन लागत का निर्धारण करने के लिए दूसरे केंद्रों पर भरोसा जो है वो नहीं रखना पड़ेगा, क्योंकि अब प्रदेश के पास में खुद का जो है कृषि लागत एवं मूल्य आयोग होगा, जहां से किसानों के उत्पादों का जो है कीमत तय की जाएगी, उनको सही कीमत दिलाया जाएगा। इसके लिए इस आयोग केंद्र का गठन किया जाएगा। इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर में बनेगा और यह देश का सत्रहवां कृषि लागत एवं मूल्य आयोग केंद्र होगा। और यह केंद्र जो है आगामी फाइनेंशियल ईयर यानी कि दो हज़ार इक्कीस और बाईस से शुरू हो जाएगा। ठीक है, और अगर आपको बाकी सोलह केंद्रों के बारे में जानना है देश में कहाँ कहाँ स्थित है, तो यहाँ पर आपको नाम दिया हुआ है, यहाँ से आप देख सकते हो। इस केंद्र को शुरू किए जाने के पीछे का उद्देश्य क्या है, तो प्रदेश के किसानों की आय में बढ़ोतरी हो जाएगी, उनको सही दाम मिलेगा, स्थानीय स्तर पर मूल्य दर तय तय किया जाएगा, किसान अन्य फसल की पैदावार भी कर सकेंगे। तो किसानों को जो है सही मूल्य दिलाने के लिए, उनकी फसल की सही कीमत दिलाने के लिए, उनकी आय का निर्धारण करने के लिए यह आयोग जो है मुख्य भूमिका निभाता है। क्लियर। चलिए इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। समर्पण अभियान छत्तीसगढ़ पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से शुरू किया गया यह अभियान है। यह बुजुर्गों के लिए अभियान शुरू किया गया है कि अगर बुजुर्गों के साथ में किसी प्रकार से कोई आ, परेशानी होती है या फिर उनके साथ में किसी प्रकार से शोषण होता है, तो समर्पण अभियान के तहत में उन बुजुर्गों के लिए समाधान किया जाएगा। पुलिस जो है घूम घूम कर बुजुर्गों को जो है समर्पण अभियान के बारे में जानकारी दे रहे हैं, उनके अधिकारों के बारे में जानकारी दे रहे हैं। तो इसीलिए छत्तीसगढ़ पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से जो है समर्पण अभियान को शुरू किया गया है। प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है, मस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी। छत्तीसगढ़ सरकार के अगले चीफ सेक्रेटरी कौन होंगे? अमिताभ जैन होंगे। अभी वर्तमान समय में कौन है? आर पी मंडल हैं। तो मुख्य सचिव के रूप में जो है एक दिसंबर को अमिताभ जैन जो है वो अपने पद पर काबिज होंगे। अमिताभ जैन जो है अभी वर्तमान समय में अपर मुख्य सचिव हैं वित्त और जल संसाधन विभाग के। और ये ध्यान रखिएगा कि छत्तीसगढ़ मूल के ये चौथे मुख्य न्यायाधीश होंगे। इससे पहले कौन कौन रह चुके हैं? विवेक डांड रह चुके हैं, अजय सिंह रह चुके हैं और आर पी मंडल भी जो है वो छत्तीसगढ़ के मूल निवासी रह चुके हैं। अब जो है अमिताभ जैन जो है छत्तीसगढ़ के चौथे ऐसे चीफ सेक्रेटरी होंगे जो छत्तीसगढ़ के ही निवासी हैं। और अगर क्रम की बात करूं तो ये जो है मुख्य सचिव का बारहवां क्रम होगा। इस बात को भी आपको क्लियर रखना है। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट का टॉपिक है, अनुज शर्मा को सेलिब्रिटी एडवोकेट बनाया गया है प्रदेश के यूनिसेफ का। यूनिसेफ का मतलब क्या है? यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड का जो है सेलिब्रिटी एडवोकेट के रूप में चयनित किया गया है। बस इतना याद रखिएगा। छत्तीसगढ़ी सिनेमा के जाने माने आ, नाम है अनुज शर्मा और इन्हीं को जो है यूनिसेफ का पहला सेलिब्रिटी एडवोकेट बनाया गया है प्रदेश के लिए, जो कि स्वास्थ्य, पोषण, स्वच्छता, शिक्षा और बच्चों के संरक्षण को बढ़ावा देने के लिए जो है वो यूनिसेफ के साथ में मिलकर काम करेंगे। ठीक है, चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट का टॉपिक है, देश के सबसे बड़े फाउंटेन यानी कि वाटर फाउंटेन का जो निर्माण है वो आपके रायपुर के बूढ़ा तालाब में किया गया है और इसका काफ़ी सौंदर्यीकरण किया गया है। और ये जो कार्य किया गया है वो रायपुर स्मार्ट सिटी लिमिटेड के द्वारा किया गया है। तो बस प्रीलिम्स के लिए एक से दो पॉइंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट का टॉपिक है ये मस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये भी शौर्य पदक के बारे में भी याद रखिएगा और राज्य अलंकरण सम्मान दो हज़ार बीस के बारे में भी याद रखिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से हर साल एक न एक प्रश्न पूछा जाता है। आपका cgpsc भी पूछता है, व्यापम भी पूछता है। ये पुरस्कार वाला जो कैटेगरी होता है ना, cgpsc और व्यापम का फेवरेट कैटेगरी होता है, तो याद रखिएगा। छत्तीसगढ़ शासन ने इस वर्ष जो है राज्योत्सव के मौके पर तीस व्यक्ति और तीन संस्थाओं को जो है वो राज्य अलंकरण पुरस्कार से सम्मानित किए हैं। कौन कौन से कैटेगरी में किनको किनको अवार्ड मिला है सब कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। तो उन्नीस कैटेगरी है टोटल जहां पर सम्मान दिया गया है और तीन संस्था है जिनको सम्मान दिया गया है और तीस व्यक्ति हैं जिनको सम्मान दिया गया है राज्य अलंकरण सम्मान दो हज़ार बीस से यानी कि सम्मानित किया गया है। पी डी एफ में आप लोग ध्यान से याद कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। अगर यहाँ पर इमेज अच्छे से विजुअलाइज ना हो तो मैं आपको इसका इमेज अलग से टेलीग्राम पे अवेलेबल करवा दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा क्योंकि ये सारे नाम जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। आपको कौन सा सम्मान जो है किस क्षेत्र में दिया जाता है ये भी याद रखना है, किसको दिया गया ये भी याद रखना है, कौन से डिपार्टमेंट की तरफ से दिया जाता है ये भी याद रखना है। तो ये जो है आपको याद करना पड़ेगा और मस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए तो आप इसका पूरा नाम यहाँ पर मैं बताऊंगा, बहुत लेट हो जाएगा, टेलीग्राम से आप देख लीजिएगा। याद करने की चीज़ है, कुछ समझाने की चीज़ नहीं है। क्लियर। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है छत्तीसगढ़ विचारमाला। विचारमाला के अंतर्गत में जनसंपर्क विभाग द्वारा बहुत सारे पुस्तकों का विमोचन किया गया है। अगर मैं टोटल पुस्तकों की संख्या बताऊं तो नौ पुस्तकों का प्रकाशन किया गया है छत्तीसगढ़ जनसंपर्क विभाग द्वारा। और यह जो नौ पुस्तक का प्रकाशन किया गया है यह छत्तीसगढ़ विचारमाला इसका नाम दिया गया है। और इस पुस्तक का नाम इस प्रकार से है: हमारे राम हमारे बापू, न्याय विरासत और विस्तार पहल, संबल, आवश्यकता, बोधघाट मेहता इंद्रावती, जनमन की विजय गाथा, मनरेगा, लोकवाणी आपकी बात, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के साथ, जय हिंद जय छत्तीसगढ़। तो इस तरह से नौ पुस्तकों का जो है वो प्रकाशन किया गया है जनसंपर्क विभाग द्वारा और इन नौ पुस्तकों के कैटेगरी का नाम दिया गया है छत्तीसगढ़ विचारमाला। ठीक, चलिए याद रखिएगा। नेक्स्ट टॉपिक है Swami Atmanand English medium school. एक नवंबर दो हज़ार बीस से प्रदेश प्रदेश में जो है इंग्लिश मीडियम स्कूल शुरू कर दिया गया है और इंग्लिश मीडियम स्कूल का नाम रखा गया है आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल। और पूरे प्रदेश में लगभग बावन इंग्लिश मीडियम स्कूल खोले जाने का जो है वो लक्ष्य रखा गया है और इसके लिए जो बजट का प्रोविज़न किया गया है वो एक सौ तीस करोड़ रुपए का किया गया है। तो याद रखिएगा प्रदेश सरकार में इंग्लिश मीडियम स्कूल खोले गए हैं जिसका नाम रखा गया है आत्मानंद इंग्लिश मीडियम स्कूल, और सारे स्कूलों का नाम जो है वो आत्मानंद जी के नाम पे ही रखा जाएगा। क्लियर है। चलिए इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है, आदिवासी नेता हीरा सिंह मरकाम का निधन हो गया है। हीरा सिंह मरकाम जो है वो आदिवासियों के बीच में काफी लोकप्रिय थे और ये जो है गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के सुप्रीमो रह चुके हैं। हीरा सिंह मरकाम, इनका सेवेंटी नाइन ईयर्स के उम्र में इनका निधन हो गया है। आदिवासी समय समाज के बीच इन्हें जो है दादा के नाम से जाना और पहचाना जाता था। अविभाजित मध्य प्रदेश के दौरान जो है ये पाली तानाखार जो कि कोरबा जिले में स्थित है, इस विधानसभा क्षेत्र से तीन बार विधायक भी रह चुके हैं। तो इनके बारे में याद रखिएगा, प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद जो नेक्स्ट का टॉपिक है, कवर्धा रियासत की राजमाता शशि प्रभा देवी का निधन हो गया है पच्चीस अक्टूबर को। ये भी पूर्व विधायक रह चुकी हैं कवर्धा से, रिया, कवर्धा रियासत की, और ये भी अविभाजित मध्य प्रदेश से जो है दो बार विधायक रह चुकी हैं। तो ये भी याद रखिएगा, कवर्धा रियासत की जो राजमाता है जिनका नाम है शशि प्रभा, उनका निधन हो गया है। तो ये था हमारा आज का एनालिसिस वीडियो। उन्नीस टॉपिक टोटल आज हमने एनालिसिस किया, सारे टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग बहुत अच्छे से इसको कीजिएगा। और साथ में जो मैंने शुरू में क्वेश्चन पूछा उसका जवाब आप नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। test series भी स्टार्ट है हमारा, तो test series का रजिस्ट्रेशन करने के लिए वेबसाइट पे विजिट कर लीजिएगा। और इसके अलावा किसी भी प्रकार से अगर कोई परेशानी हो, कुछ पूछना हो, कुछ डाउट हो, कुछ सुझाव चाहिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you very much.
C G P S C की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।